हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? आप सभी को होली की ढेर सारी शुभकामनाएं। आज मैं आप लोग के लिए होली स्पेशल बाजरे की मठरी की रेसिपी लेके आई हूँ। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, लाइक्स एंड कमेंट्स करें। तो स्टार्ट करते हैं।
आज की हमारी रेसिपी है बाजरे के आटे की मठरी और नमक पारे। मैंने वन एंड हाफ बाउल बाजरे का आटा लिया है, हाफ बाउल मैंने गेहूं का आटा लिया है और वन टेबल स्पून मैंने कसूरी मेथी ली है, हाफ टी स्पून अजवाइन, हाफ टी स्पून मंगरेल, फोर्थ टी स्पून काली मिर्च, हाफ टी स्पून लाल मिर्च और मैं मोइन के लिए वन फोर्थ बाउल मैंने देसी घी लिया है। सभी को मैं मिक्स कर लूँगी अच्छी तरह से। ऑयल को आटे में मिला लूँगी। देखिए ये मुट्ठी बन गया है, यानी मोइन मिल गया है। अब मैं वन फोर्थ बाउल पानी डाल करके इसको गूंद लूँगी। पानी हम थोड़ा-थोड़ा डालेंगे, अगर ज़रूरत पड़ेगी तो और डालेंगे। देखिए आटा अच्छी तरह से सिमट गया है और इसको मैं रेस्ट के लिए पंद्रह मिनट के लिए छोड़ दूँगी। इसे मैं कवर कर देती हूँ। पंद्रह मिनट बाद खोलते हैं। पंद्रह मिनट हो गए। देखिए आटा फूल गया है। इसको थोड़ा सा और मल देते हैं। आटा ना ज़्यादा गीला रखना है और ना ही ज़्यादा टाइट रखना है। चलिए अब इसका मैं गोली तोड़ूंगी। मैंने चार बड़े-बड़े गोली बना लिए हैं। इसको मैं लंबा पेड़ा बना दूंगी। चारों पेड़े को तैयार कर लिया। हाथ में ऑयल लगाएंगे और इसको लंबा करेंगे, एकदम बराबर कर लेंगे। अब मैं इसे चाकू से दो टुकड़े कर दूंगी और मैं इसे अलग कर दूंगी और इसके छोटे-छोटे मैं नमक पारे काट लूँगी। बहुत जल्दी बन जाता है और बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। मेरे राइट हैंड में चोट लग गई है नारियल फोड़ने से, इसलिए मैं थोड़ा धीरे-धीरे काट रही हूँ। ऐसे करके मैं सारे नमक पारे को काट लूँगी। देखिए कितना अच्छा बना है, फटाफट बन भी जाता है। ऐसे करके मैं सारे नमक पारे को काट लूँगी। चलिए फ्राई करते हैं। मैंने ऑयल चढ़ा दिया है, उसमें मैंने थोड़े टुकड़े बाजरे के आटे के डाले हैं। तेल तैयार हो गया है। चलिए अब मैं इसमें नमक पारे डालती हूँ। एक एक करके मैं सारे नमक पारे को डाल दूँगी।
मैंने सारे नमक पारे को डाल दिए। इसे हमें तुरंत नहीं पलटना है। जब इसका झाग थोड़ा कम हो जाए यानी ख़त्म हो जाए तब मैं इसे पलट दूंगी। देखिए इसका झाग कम होने लगा, झाग ख़त्म हो गया। अब मैं इसे पलट देती हूँ। आराम से पलटेंगे, बहुत ही सॉफ्ट है। मैंने पलट दिया। अब मैं दूसरी साइड भी दो तीन मिनट के लिए इसे फ्राई करूँगी। तब तक मैं मठरी बना लेती हूँ। देखिए मैं गोल गोल वाली मठरी बना रही हूँ उसी आटे से। ये भी तैयार हो गया है। ऐसे करके मैं सारा बना लूँगी एक एक करके। देखिए ये भी तैयार हो गया। चलिए अब गैस की तरफ चले। अब मैं नमक पारे को पलट दूंगी। नमक पारा तैयार हो गया। अब मैं इसे कढ़ाई से बाहर निकाल देती हूँ। मैंने इसे प्लेट में निकाल लिया है। देखिए मैंने सारे नमक पारे को निकाल दिया। अब मैं इसमें गोल वाली मठरी डालूंगी। एक एक करके मैं सारी मठरी को डाल दूंगी। मठरी को मैं तुरंत नहीं पलटूंगी, बस हल्का सा इसे हिला दूंगी। ये अपने आप पक करके ऊपर आ जाएगा। फ्लेम मैं लो टू मीडियम रखूँगी। देखिए ये ऊपर आ गया है, अच्छी तरह से फूल गया है। अब मैं इसे पलट दूंगी। मैंने एक तरफ से इसको पलट दिया है, दूसरी तरफ दो तीन मिनट में पकने दूंगी। देखिए दूसरी तरफ भी तैयार हो गया। अब मैं इसे भी पलट देती हूँ। अब मैं इसे अच्छी तरह से चला लूँगी। मठरी तैयार हो गया है। अब मैं इसे प्लेट में निकाल देती हूँ। देखिए मठरी तैयार हो गया है, कितना अच्छा बना है। ये गोल वाली मठरी है, ये भी बहुत अच्छी बनी है, बहुत ही क्रिस्पी है। और ये नमक पारे हैं, ये भी बहुत अच्छे बने। आइए मैं आपको दिखाती हूँ कितनी क्रिस्पी बनी है, बहुत ही अच्छी बनी है। मैंने तो टेस्ट कर लिया, बहुत ही अच्छा लगा मुझे। होली स्पेशल मठरी बन के तैयार है। आप भी ट्राई कीजिए, पसंद आए लाइक एंड कमेंट्स कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हैप्पी होली।